दोस्तों, अगर हम विदेश जाते हैं तो ज़्यादातर केसेस में हमें वीज़ा की ज़रूरत पड़ती है, लेकिन वीज़ा से इम्पोर्टेंट ये और एक और चीज़ है जो कि आपको ज़रूरत पड़ेगी, वो है passport. तो हेलो दोस्तों, मेरा नाम है एजाज और आज हम बात करने वाले हैं कि passport कैसे बनवाएँ और passport बनवाने में कितना खर्चा होता है। तो वीडियो को पूरा देखें और अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बाजू में लगे बेल आइकन को क्लिक करें। दोस्तों, किसी भी दूसरे देश में जाने के लिए हमें passport की ज़रूरत पड़ती है। वैसे तो हम वीज़ा और passport दोनों की ही ज़रूरत पड़ती है, लेकिन ऐसे कुछ देश है जहां पर आप सिर्फ अपने passport को दिखाकर भी जा सकते हैं। passport को हम अपने पहचान के रूप में भी इस्तेमाल कर सकते हैं। यह किसी भी व्यक्ति की बहुत बड़ी पहचान के रूप में इस्तेमाल होने वाला दस्तावेज है। भारत में हम अपनी पहचान के लिए आधार कार्ड दिखा सकते हैं, लेकिन अगर हमें दूसरे देश में जाकर अपनी पहचान बतानी है या कोई दस्तावेज देना हो तो वहाँ पर हम सिर्फ passport ही मांगा जाता है। तो दोस्तों, पहले passport के लिए अप्लाई करना बहुत ही मुश्किल होता था। passport के लिए फॉर्म लेकर आना, फिर उसे भर कर देना, इसमें घंटों लगता पड़ता था और हमें लाइनों पे लगा रहना पड़ता था। लेकिन अब ऐसे नहीं है। अब आप अपने passport के लिए घर बैठे अप्लाई कर सकते हैं, वो भी सिर्फ एक इंटरनेट से। ये बहुत ही आसान हो गया है। लेकिन सबसे पहले ये पता होना चाहिए कि आपको passport के लिए कौन से डॉक्यूमेंट चाहिए। इस वीडियो में हम आपको passport कैसे बनाएं, passport बनवाने के नियम, passport बनवाने के लिए क्या चाहिए, passport फीस, passport के लिए दस्तावेज, passport ऑनलाइन आवेदन के बारे में पूरी जानकारी देने वाले हैं। तो वीडियो को पूरा लास्ट तक जरूर देखें। दोस्तों, passport के लिए दस्तावेज की आवश्यकता। सबसे पहले हम देखेंगे कि passport के लिए किन किन दस्तावेजों की आवश्यकता होती है। तो सबसे पहला जो दस्तावेज वो, वो होता है प्रेजेंट एड्रेस, यानी कि उसमें आपका पूरा एड्रेस होना चाहिए। इसमें आप वाटर बिल दे सकते हो, अपना इलेक्ट्रिसिटी बिल दे सकते हो, आधार कार्ड दे सकते हो, बैंक अकाउंट के पासबुक की फ़ोटो कॉपी दे सकते हो ट्रांजिशन के साथ। दूसरा आपको चाहिए बर्थ सर्टिफिकेट। जिनका जन्म उन्नीस सौ नवासी के बाद हुआ है उनका बर्थ सर्टिफिकेट देना अनिवार्य है। तीसरा आता है कि आप टेंथ क्लास की मार्कशीट की फ़ोटोकॉपी दे सकते हो। सबसे पहले दोस्तों आपको जाना है W W W dot passport India dot government dot in पर जाए। यह भारत की Online-Passport सेवा की ऑफिशियल वेबसाइट है, इसे ओपन करें। फिर न्यू यूज़र रजिस्ट्रेशन नाउ पर क्लिक करें। अब आपको एक फॉर्म दिखाई देगा जो भरना है। दोस्तों, जो फॉर्म आपको दिखाई देगा वो कुछ इस तरीके का होगा जैसा कि आपको वीडियो में दिख रहा है। तो अगर आप भी ऑनलाइन अप्लाई करना चाहते हैं तो ये जो जो मैं आगे चीज़ें बताता रहूँ उन सब का आप स्क्रीनशॉट लेते जाइए ताकि आपको पता चल सके आपको कैसे अप्लाई करना है। तो दोस्तों, फॉर्म देख लीजिए, कुछ इस तरह का फॉर्म आपको मिलेगा जब आप यूजर, यूज़र रजिस्ट्रेशन पे जाकर जाते हैं इस वेबसाइट पे। इस वेबसाइट के लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दी गई है, तो आप डिस्क्रिप्शन ज़रूर चेक कीजिएगा। दोस्तों, सबसे पहले सेलेक्ट करना है कि आप कहाँ से passport बनवाना चाहते हैं। ये जो आपने फॉर्म देखा उस फॉर्म में सिलेक्ट का ऑप्शन है, वहाँ आप सिलेक्ट कर सकते हो। अगर आपके शहर सिटी में passport सेवा केंद्र है तो आपको ऐसे ही छोड़ दे, नहीं तो आप C P V Delhi select करके दिल्ली से passport बनवा सकते हैं।
अब पासपोर्ट ऑफिस की लिस्ट में देखिए कि आपके शहर के पासपोर्ट कौन सा पासपोर्ट केंद्र है, उसे सिलेक्ट करें। अब आपको अपना नाम भरना है। मान लो आपका नाम Azaz kaladiya है तो गिवन नेम में आपको एजाज भरे और सरनेम में आपको कलाडिया भरे। ये नाम आपके डॉक्यूमेंट में भी होना चाहिए। अगर सरनेम डॉक्यूमेंट में नहीं है तो भी आप सरनेम आपके पापा का सरनेम लगा सकते हैं। अगर आपने सरनेम नहीं लगाया तो बाद में आपको बहुत दिक्कत हो सकती है। अब डेट ऑफ बर्थ भरे जो डॉक्यूमेंट में है। अब अपनी ईमेल आईडी भरे। इस ईमेल आईडी से लॉगिन करना है तो यस पर क्लिक करें। लॉगिन में यूज़र नेम भरे और चेक अवेलेबिलिटी पर क्लिक करें। चेक करें कि ये यूज़र नेम आपको मिल सकता है या नहीं। अगर नहीं मिले तो यूज़र नेम में बदलाव कीजिए और नया यूज़र नेम डालते रहिए, आपका हो जाएगा। ध्यान से भरे इसे, पासवर्ड भरे जो आपको आसानी से याद रहे। आपको ऐसे पासवर्ड भरने हैं जो कि आपको आसानी से याद रह सके। पासवर्ड दो बार भरना है, लेकिन उससे पहले पासवर्ड पॉलिसी देख ले कि आप किस तरह के पासवर्ड बना सकते हैं। जैसे कि कैपिटल ए रखेंगे कि आप कितने नंबर यूज़ कर सकते हैं और कितने कैरेक्टर मिनिमम यूज़ कर सकते हैं, वो सब ध्यान से पढ़ ले, उसके बाद पासवर्ड अपना डालें। अब दोस्तों आता है हिंट क्वेश्चन में कोई भी आप सिलेक्ट कर सकते हैं। आपको नीचे हिंट क्वेश्चन पूछा जाएगा जिसमें आप कोई भी सिलेक्ट कर सकते हो। जैसे कि आपसे पूछा जाएगा कि योर फेवरेट कलर, तो आप ऐसे रेड या येलो ऐसे कोई भी आपका फेवरेट कलर हो वो चूज कर सकते हो। इसे हिंट क्वेश्चन कहा जाता है। ये हिंट जब काम आता है जबकि आप अपना पासवर्ड भूल जाते हो और दोबारा पासवर्ड लेने के लिए जाते हो, तब ये क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है। तो क्वेश्चन और उसका आंसर आप ज़रूर याद रखें। अब जो कैरेक्टर फोटो में आपको दिखाए जाए उसको नीचे भरे और रजिस्टर पर क्लिक करें। जो कैप्चा में आपको एक फ़ोटो में कैरेक्टर दिखाए जाएंगे उसके नीचे एक खाली बॉक्स होगा, उस पर क्लिक करें। जैसे हमने आने वाले फॉर्म में देखा आगे, उसी तरह से वहाँ पे एक नीचे होगा, उसको उसको क्लिक करके उसको फ़ोटो में दिखाए गए जो भी नंबर है उसको भर दे और रजिस्टर पर क्लिक करें। रजिस्ट्रेशन कंप्लीट होते ही आप अपनी ईमेल आईडी के इनबॉक्स में जाए। वहाँ पर इनबॉक्स में आपको पासपोर्ट रजिस्ट्रेशन की ईमेल मिलेगी, उसे खोले और वहाँ पर आपको अकाउंट एक्टिवेट करने का लिंक मिलेगा, उस पर क्लिक करें। लिंक पर क्लिक करते ही आप पासपोर्ट की वेबसाइट पर चले जाएंगे। वहाँ आपको ईमेल आईडी भरनी है जो आपने फॉर्म में भरी थी और आपका अकाउंट एक्टिवेट हो जाएगा। अब आपको क्या करना है दोस्तों, आपका अकाउंट एक्टिव हो चुका है। अब आपने लॉगिन के लिए दोबारा होम पेज पर जाना है। दोबारा आपने जाना है W W W dot passport India dot gov dot in website पर, जिनकी लिंक, जिसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दी गई है। वहाँ पे आपको जाके एग्जिस्टिंग यूज़र लॉगिन से आप लॉगिन कर सकते हैं। अब बारी आती है फॉर्म अप्लाई करने की। पासपोर्ट के लिए दो तरह से अप्लाई कर सकते हैं। सबसे पहले आपने लॉगिन कर लिया, अब उसमें दो तरीके से आप अप्लाई कर सकते हैं। ऑनलाइन पूरा फॉर्म भरना और सबमिट करना, लेकिन दिक्कत तब होगी अगर आपको इंटरनेट स्लो या डिस्कनेक्ट हो जाए तो फॉर्म आपको दोबारा भरना पड़ेगा। ये सबसे बड़ी प्रॉब्लम है।
दूसरा तरीका उनके लिए है जिनका इंटरनेट कनेक्शन में बहुत प्रॉब्लम आती है। इसमें आप ई फॉर्म डाउनलोड कर सकते हैं, तो उसे अपने कंप्यूटर में ही भरकर कभी भी सबमिट कर सकते हैं। अब दोस्तों हम सीखेंगे कि ऑनलाइन फॉर्म कैसे भरें। तो इसके लिए आपको देखिए जिसने फ़ोटो में दिख रहा है, आप इनसे स्क्रीनशॉट लेते जाइए और आगे काम अपने करते जाइए। अब आप अपने अकाउंट में लॉगिन करें, जैसे कि मैंने बताया था आपको पहले पेज पर कि आपको कैसे पेज पर जाना है, एग्जिस्टिंग यूज़र के ऑप्शन पर क्लिक करना है और आपने अब लॉगिन कर लिया। उसके बाद आपको अप्लाई फॉर फ्रेश पासवर्ड, जैसा कि आपको ईमेल में दिख रहा है, इस तरह का विंडोज़ आपके सामने खुल के आएगा, इस तरह का फ़ोटो आएगा। अब उसमें दोस्तों ऐसा होता है कि जैसे मैंने पहले बताया था कि दो तरीक़ों से आप अपना फॉर्म भर सकते हैं। यहाँ पर पहला जो ऑप्शन आता है वो है डाउनलोड करके भरे। ये जो होता है जो देखिए इस, इसमें लिखा हुआ इमेज पे अल्टरनेटिव वन, यानी कि वो डाउनलोड करके भरना है। तो हम लोग अभी ऑनलाइन भर रहे हैं, ऑनलाइन भरना सीख रहे हैं, तो हम लोग अल्टरनेटिव टू पे जाएंगे। तो अल्टरनेटिव टू पे जाने के लिए अभी हम ऑनलाइन भर रहे हैं। तो मैं आपको पहले दूसरा ऑप्शन बताऊंगा कि कैसे आप ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म भर सकते हैं। अब आपको दूसरे ऑप्शन में click here to fill the application form online पर क्लिक करना है। जैसे देखिए अल्टरनेटिव टू में यहाँ पे दूसरे ऑप्शन जो बना हुआ है वहाँ पे लिखा हुआ है click here to fill the application form online, तो इस पर आपको क्लिक करना है। उसके बाद अब आपको फ्रेश पासपोर्ट के ऑप्शन पर क्लिक करना है। अगर जल्दी चाहिए तो तत्काल का ऑप्शन सिलेक्ट करें, इसके लिए आपको ज़्यादा रुपए देने पड़ेंगे। इससे अच्छा आप नॉर्मल को ही सिलेक्ट करें। अब बुकलेट के पेज सिलेक्ट कीजिए। अगर ज़्यादा पेज की यानी साठ पेज की बुकलेट के लिए अप्लाई करोगे तो आपको ज़्यादा रुपए देने पड़ेंगे। आप इन तीन ऑप्शन में से पहले पहले ऑप्शन को ही सिलेक्ट करें और अब नेक्स्ट पर क्लिक करें। मान लो आपका नाम Azaz kaladiya है तो आपको गिवन नेम में एजाज भरे और सरनेम में कलाडिया, यानी कि जो भी आपका नाम है और जो भी आपका सरनेम है उसको भरना है। उसके बाद जेंडर में आपको भरना है कि आप लड़का है या लड़की। फिर पूछ रहा है कि आपको किसी और नाम से भी बुलाया जाता है या नहीं, तो यहाँ पे आप नो ऑप्शन को ही सिलेक्ट करें। फिर पूछ रहा है कि आपने अपना नाम कभी बदला था या नहीं, अगर नहीं तो नो, और अगर बदला हो तो आप यस सिलेक्ट कर सकते हैं। डेट ऑफ बर्थ जो डॉक्यूमेंट में है वही आप भरें। अपना जन्म स्थान भरे, किस गांव या सिटी में आपका जन्म हुआ था जो कि आपके डेट ऑफ बर्थ पे होगा वही भरे। अगर इंडिया से बाहर जन्म हुआ हो तो ऐसा कर नहीं, नो पर क्लिक कर सकते हैं। स्टेट और डिस्ट्रिक्ट का नाम भरे। अगर आपकी शादी हो गई है तो मैरिड करें, नहीं तो अनमेरिड पर आप क्लिक कर सकते हैं। Citizenship of India by birth भरे। अगर पैन कार्ड या वोटर आईडी है तो भरे, नहीं तो इसे खाली छोड़ दे। अब आपकी नौकरी के बारे में भरना है। फिर पूछ रहा है कि कोई आपको घर में सरकारी नौकरी करता है या नहीं, अगर नहीं तो नो करें।
फिर अपनी पढ़ाई के बारे में बताएं, कहाँ तक आपने स्टडी की है। नॉन ई सी आर यानी कि इमिग्रेशन चेक रिक्वायर्ड क्या होता है, जिसने टेंथ क्लास पास कर रखी है वो नॉन ई सी आर को यस करेगा, नहीं तो नो पर क्लिक करे। अगर आपने दस पास कर रखी है तो आपको यहाँ पे नॉन ई सी आर को यस करना है। अगर आपने पास दस पास नहीं है तो आपने यहाँ पे नो क्लिक करना है। नीचे के दो ऑप्शन आपको भरने की ज़रूरत नहीं है। फिर सेव माई डिटेल पर क्लिक करें और नेक्स्ट बटन पर क्लिक करें। अब आपके सामने एक और फॉर्म खुल के आएगा जो कि कुछ इस तरीके से होगा। अब आपको अपने फादर का गिवन नाम भरना है, उसके बाद सरनेम भरें। मदर और लीगल गार्डियन को आप खाली छोड़ सकते हैं। अगर आपने फॉर्म में पहले मैरिड किया हो तो ही आपको स्पाउस का नाम भरना होगा, नहीं तो ये ऑप्शन आपको नहीं भरना। अब सेव माई डिटेल पर क्लिक करें और नेक्स्ट पर क्लिक करें। तो आपके सामने जैसे ही आप नेक्स्ट पर क्लिक करोगे आपके सामने और एक फॉर्म खुल के आ जाएगा। अब पूछ रहा है कि क्या आप इंडिया से बाहर रहते हैं, अगर नहीं तो आप नो सिलेक्ट करें। अब आप जहाँ रहते हो वहाँ कब से रह रहे हो वो तारीख भरें। फिर हाउस नंबर, आपका विलेज, सिटी, स्टेट, डिस्ट्रिक्ट भरे। फिर आप अपना पुलिस स्टेशन का नाम भरे जो कि आपके पास हो, यानी कि आपके सिटी में हो। फिर पिन कोड भरे, फिर मोबाइल नंबर भरे, टेलीफोन नंबर भरने की ज़रूरत नहीं है और ईमेल आईडी की भी नहीं है। अब पूछ रहा है कि जहां आप रहते हो वहीं आपका परमानेंट एड्रेस है तो यस करें, सेव माई डिटेल पर क्लिक करें और नेक्स्ट पर क्लिक करें। जैसे ही नेक्स्ट पर क्लिक होता है तो और एक और फॉर्म खुल के आ जाएगा। अब इस फॉर्म में आपको क्या करना है, अब ये रेफरेंस के लिए दो लोगों की कॉन्टैक्ट डिटेल देनी होगी जो आपके लिए गवाह के तौर पर होंगे कि आपने जो डिटेल्स दी है वो सही है, आपका घर का पता है वो सही है। तो आप किसी दो लोगों को डिटेल्स डालें जो कि आपके गवाह बन सके अच्छे से और आप भी उन्हें जानते हो और वो भी आपको अच्छे से जानते हो। डिटेल भरकर सेव पर क्लिक करके नेक्स्ट करें। तो आपके सामने एक और फुल फॉर्म खुलेगा जो कि इस तरह आपको दिखेगा। अब आप पहले ऑप्शन को नो सिलेक्ट करें क्योंकि आप फ्रेश passport के लिए अप्लाई कर रहे हैं। अगर आपने पहले कभी passport के लिए अप्लाई किया हो और आपको passport न मिला हो तो यस पर आप क्लिक कर सकते हैं, नहीं तो नो पर क्लिक करें और सेव डिटेल्स करके नेक्स्ट पर क्लिक करें। उसके बाद एक और फॉर्म खुलेगा। अब आपसे कुछ सवाल पूछे जा रहे हैं, इन्हें ध्यान से पढ़कर इनका उत्तर दें। अगर आपको ये समझ में नहीं आ रहा तो मैं आपको आसानी से बता रहा हूँ। अगर आपका पुलिस स्टेशन में कोई क्रिमिनल रिकॉर्ड नहीं है तो आप सभी को नो सिलेक्ट कर सकते हैं। अगर आपने कभी क्राइम किया है और आप जेल गए हैं तो सभी सवाल अच्छे से पढ़कर उत्तर दे और फिर नेक्स्ट पर क्लिक करें। अब यहाँ आप अपनी डिटेल देखें और यहाँ अपनी फ़ोटो लगाएं और सिग्नेचर की फ़ोटो अपलोड कर सकते हैं। फिर नहीं तो ऐसे ही छोड़ दीजिए क्योंकि आपकी फ़ोटो passport ऑफिस में खींची जाएगी। अब नेक्स्ट करें।
अब आपको प्लेस का नाम भरना है, फिर I agree पर क्लिक करना है और अगर आप इन इनकी एसएमएस सर्विस एक्टिवेट करना चाहते हैं तो यस पर क्लिक करें, जिसके लिए आपको पैंतीस रुपये देने होंगे, नहीं तो नो पर क्लिक करें। फिर सेव माई डिटेल्स पर क्लिक करें। प्रीवियस एप्लीकेशन फॉर्म पर क्लिक करके आप अपने फॉर्म की सारी डिटेल देख सकते हैं और प्रिंट भी ले सकते हैं। सेव माई डिटेल के बाद पेज को नीचे करें और वहां आपसे पूछे जा रहे आपकी डिटेल्स की थर्ड पार्टी से शेयर करना चाहते हैं तो आप इसे नो सिलेक्ट करें और सबमिट फॉर्म पर क्लिक करें। फिर आपको आपका एप्लीकेशन नंबर मिल जाएगा, जो कि कुछ इस तरीके से आपको दिखेगा। फिर आपको पे एंड शेड्यूल अपॉइंटमेंट पर क्लिक करना है। जैसे ही आपको वीडियो में दिख रहा है, आपको सबसे पहले option pay and schedule appointment पर क्लिक करना है। आप ऑनलाइन या ऑफलाइन पेमेंट कर सकते हो। अगर आप ऑनलाइन पेमेंट यानी कि पैसा भरना चाहते हो तो आपको ऑनलाइन पेमेंट पर क्लिक करके नेक्स्ट करें। आपको बताएगा कि आप अपॉइंटमेंट अभी तक नहीं हुई है, अब नेक्स्ट पर क्लिक करें। अब आपको पासपोर्ट ऑफिस के नाम दिखाएगा और वहाँ किस टाइम अपॉइंटमेंट मिल सकते हैं वो दिखाएगा। अब आप पासपोर्ट ऑफिस सिलेक्ट करें और अब कैप्चा में जो लिखा हुआ है यानी कि जो फोटो आ रहा था उसमें जो नंबर लिखे हुए उसे नीचे भरे और नेक्स्ट कर दे। अब आपके सामने ऐसा एक फॉर्म खुल के आ जाएगा। अब आपको पे एंड बुक अपॉइंटमेंट पर क्लिक करना है, जैसा कि आपको वीडियो पे दिख रहा है। अगर आपके पास एसबीआई का एटीएम या इंटरनेट बैंकिंग है तो आप एसबीआई सिलेक्ट करें और अगर किसी दूसरे बैंक का है तो आप अदर कार्ड या क्रेडिट कार्ड सिलेक्ट करें जो आपके पास है। नेक्स्ट पेज पर आपको डेट ऑफ बर्थ और मोबाइल नंबर भरना है और कंफर्म पर क्लिक करना है। अब आपने कार्ड की डिटेल्स भरें और पे कर दे, यानी कि पैसे भेज दे। अगर आप अपने अकाउंट की कोई भी डिटेल देखना चाहते हो तो पासपोर्ट वेबसाइट के होम पेज पर जाइए, लॉगिन कीजिए। वहाँ सर्विसेज में सबसे पहला ऑप्शन है व्यू सेवेड सबमिटेड एप्लीकेशन पर क्लिक करें। अपने एप्लीकेशन फॉर्म को सिलेक्ट करके उसकी डिटेल्स देख सकते हैं। तो दोस्तों ये था ऑनलाइन अप्लाई करने का तरीका। अब ऑफलाइन कैसे आप अप्लाई कर सकते हैं वो जानते हैं। अगर आपने ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म भर के सबमिट किया हो तो आपको इसे ऑफलाइन फॉर्म की ज़रूरत नहीं है। ऑफलाइन फॉर्म भरने के लिए सबसे पहले आपको अपना रजिस्ट्रेशन करें और अपना अकाउंट से आप लॉगिन करें। उसके बाद आपके सामने कुछ इस तरीके का ऑप्शन खुल के आ जाएगा, आ जाएगा यानी कि फॉर्म खुलेगा। अब सर्विसेज में आपको डाउनलोड के फॉर्म का ऑप्शन दिखाई देगा, उस पर क्लिक करें। जैसे कि आपको वीडियो में दिख रहा है, डाउनलोड ई फॉर्म को आपको क्लिक करना है। आपको अब फ्रेश और री इश्यू ऑफ पासपोर्ट का फॉर्म डाउनलोड करना है, लेकिन इसे ओपन करने के लिए आपको एक्रोबेट रीडर नाइन की ज़रूरत पड़ेगी, जो कि आप इंटरनेट से डाउनलोड कर सकते हैं या फिर यूट्यूब में इसके बारे में वीडियो देख सकते हैं। जैसे कि मैंने ऊपर बताया है, ऑफलाइन फॉर्म भी बिल्कुल वैसे ही भरना है। फॉर्म भरने के बाद सबसे नीचे वैलिडेट एंड सेव पर क्लिक कीजिए।
और अब इससे सेव कर लीजिए। और अब वापस passport की वेबसाइट पर आइए और अकाउंट में लॉगिन करें। जहाँ से आपने फॉर्म को डाउनलोड किया था उसी के नीचे आपको अपलोड ई फॉर्म का ऑप्शन है, उस पर क्लिक कर दिया। जैसे कि आपने यहाँ से डाउनलोड किया था उसके नीचे देखिए जो रेड का आइकन है उसके नीचे देखिए अपलोड ई फॉर्म है। तो यहाँ पे जाके आपने जो फॉर्म भर दिया है, जो भर दिया है फॉर्म, उसको आपको अपलोड करना है। अब डायरेक्टरी पाथ के सामने चूज़ के बटन पर क्लिक करें। अब ध्यान से वो फाइल सेलेक्ट करें जो आपने सेव की थी। यह देखिए आपने जो फाइल सेव की है उसके पीछे डेटा नाम लिखा होगा, उसे सेलेक्ट करें और ओपन पर क्लिक करें। अब आपको जैसे पहले बताया गया वही चीज़ें पूछी जाएगी। आपको एसएमएस सर्विसेज चाहिए या नहीं, किसी थर्ड पार्टी से आपकी डिटेल शेयर करें या नहीं, तो आप नो ऑप्शन सिलेक्ट करें और फिर अपलोड पर क्लिक कर दें। फिर आपको आपके डिटेल्स दिखाई देगी, उन्हें चेक करें और कंटिन्यू अपलोड पर क्लिक करें। तो इस तरीके से आपको आपका एप्लीकेशन नंबर मिल जाएगा। अब आपको पेमेंट करनी है, बाकी सब वैसे ही करें जैसे पहले ऑनलाइन फॉर्म के लिए बताया गया है। अगर आपने ऑनलाइन भर दिया है तो आपको ऑफलाइन नहीं भरना, और अगर ऑफलाइन भर दिया है तो आपने ऑनलाइन नहीं भरना, दोनों में से एक ही चीज़ आप करें। passport बनवाने की फ़ीस, दोस्तों अब बात करते हैं कि passport बनवाने की कितनी फ़ीस होती है। ये लगभग सबके दिमाग में एक क्वेश्चन होता है। passport बनवाने से पहले हमारे मन में बहुत सारे सवाल होते हैं, लेकिन सबसे बड़ा सवाल होता है कि passport बनवाने में कितना पैसा खर्च होता है। तो आपको बता दें कि passport बनवाने के लिए अलग अलग प्रकार की फ़ीस लगती है। सामान्य passport बनवाने के लिए कम से कम पंद्रह सौ रुपये फ़ीस लगती है। इसके अलावा जितनी भी फ़ीस लगती है वह आपको बताते हैं। तो दोस्तों आप इसमें ध्यान दीजिएगा, जैसे कि छत्तीस पेजों का नया या पुनः जारी passport दस साल की वैधता के लिए बनाने के लिए आपको पंद्रह सौ रुपये लगते हैं और अल्टरनेटिव तत्काल चार्ज अगर करना हो तो दो हज़ार रुपये। साठ पेजों का नया पुनः जारी passport दस साल की वैधता के साथ आपको दो हज़ार रुपये और अल्पकालीन तत्कालिक के लिए दो हज़ार रुपये। छत्तीस पेजों का अट्ठारह साल की कम आयु वालों के लिए नया या पुनः passport पाँच साल की वैधता के रुपये हज़ार रुपये। और छत्तीस पेजों वाला खो जाने पर या चोरी हो जाने पर दोबारा passport लेने पर तीन हज़ार। साठ पेजों वाला खो जाने पर क्षतिग्रस्त चोरी होने पर दोबारा लेने पर पैंतीस सौ रुपये लगते हैं। पुलिस अनुमति प्रमाण पत्र यानी कि पुलिस जो आती है आपके घर पे वेरीफाई करने के लिए, उसके लिए पाँच सौ रुपये या मुफ्त। छत मुफ्त में आपको तत्काल प्रमाण मुफ्त दिया जाएगा, आपको पाँच सौ रुपये फीस इसकी भरनी पड़ेगी जो कि पीसीसी चार्जेस होते हैं। छत्तीस पेजों वाला passport में बदलाव कराने के लिए रुपीज़ पंद्रह सौ, साठ पेजों वाला passport में बदलाव कराने के लिए दो हज़ार, अठारह से कम आयु वाले के passport में बदलाव कराने के लिए हज़ार रुपये और तत्काल के लिए दो हज़ार रुपये। खास सूचना, passport ऑफिस में अपॉइंटमेंट टाइम से पहले और सारे ओरिजिनल डॉक्यूमेंट के साथ और उनकी फ़ोटोकॉपी सेल्फ टेस्टेड करके लेकर जानी है। इसे आप ध्यान रखिएगा दोस्तों, सब कुछ आपको लेके जाना है, कुछ भी भूलना नहीं है।
पासपोर्ट ऑफिस में आपको डॉक्यूमेंट जमा होने के बाद कुछ दिन बाद आपके घर पुलिस वेरिफिकेशन होगी। जो दो रेफरेंस के नाम आपने बताए थे उनसे पूछताछ करेगी आपके बारे में। सब कुछ सही से होने के बाद आपको आपका पासपोर्ट डाक द्वारा मिल जाएगा। दोस्तों, वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक करें और अपने व्हाट्सएप ग्रुप में और अपने दोस्तों के साथ इसे ज़रूर शेयर करें ताकि उन्हें भी पता चल सके कि पासपोर्ट वो कैसे घर बैठे ऑनलाइन या ऑफलाइन अप्लाई कर सकते हैं। ऐसे ही और इन्फॉर्मेशनल वीडियो देखते रहने के लिए और नए वीडियो के बारे में नोटिफिकेशन प्राप्त करने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बाजू में लगे घंटी के आइकन को दबाइए ताकि हमारे नए वीडियो की अपडेट आपको मिलती रहे। इस वीडियो से संबंधित किसी भी तरह का प्रश्न पूछने के लिए आप मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं।